हलो एवरिमान वेल्कम पाक टू यूर फीड़ेट यूटूब चैनल एजिकेशनल हाइक्स हम पढ़ रहे हैं क्लास एट एंसी आइटी साइंस का चैप्टर नंबर फोर मटेरियल्स मेटल्स और नॉन मेटल्स और अच्छे से जो भी important points है उसको हमने underline किया है तो चलिए देखते हैं अगर चैनल को subscribe नहीं किया है तो please red button दबा के subscribe कर दो यार और bell icon को भी press कर देना चलिए सुरू करते हैं reaction with water हमने इसके पहले पढ़ा था metals और non-metals का oxygen के साथ कैसा reaction होता है अगर नहीं देखा तो पहले और दूसरे पार्ट में जाके देख लो अभी reaction with water metals और non-metals का water के साथ reaction कैसा होता है यह हम देखने वाले हैं let us see how metals and non-metals react with water चलो अब हम देखते हैं कि metals और non-metals पानी के साथ react करते हैं या नहीं करते हैं sodium metal is very reactive sodium एक ऐसा metal है जो बहुत जादा reactive होता है it reacts vigorously with oxygen and water यह जो sodium होता है न यह oxygen और water दोनों के साथ बहुत तीज react करता है और a lot of heat is generated in the reaction और इन दोनों की reaction में sodium का अगर हम water के साथ या sodium का हम oxygen के साथ reaction करवाएं तो इन दोनों process में बहुत जादा heat आप बगल में देख सकते हो आग लगी पड़ी है न तो वही है बहुत जादा heat produce होता है अब हमें इस activity को करने से पहले यह जानना चाहिए कि जो sodium का हम यहाँ पर reaction करवाने वाले है sodium का जो size होता है न size होना चाहिए वो एक गेहूं के दाने के बराबर होना चाहिए अगर उससे बड़ा हुआ तो हमारे घर में आग भी लग सकती है इस बात का ध्यान रखना ठीक है it should be held with a pair of tongs हमें इसे चिम्टी से इसे उठाना चाहिए ताकि हमारा हाथ ना जल जाए हमें क्यारना क्या है take a 250 ml का एक सीसे का आप test tube के सकते हो या के सकते हो आप कोई भी glass का बरतन लेलो उसको आधा पानी से भर दो और क्या करो उसमें sodium metal डाल दो अब sodium metal को dry कर दो filter paper की मदद से और उसको क्या कर दो cover कर दो wrap कर दो cotton से put the sodium piece wrapped in cotton into the beaker और उस sodium के जो तुकड़ा है उसको wrap करके ही हमें क्या करना है beaker में जिसमें पानी है उसमें डाल देना है अब देखो अब देखो क्या होता है हमें करना क्या है इन सारी चीजों का हम यहाँ पर क्या देखते हैं कि water के साथ अगर हम metal और non-metal को react करवाते हैं तो क्या मिलता है यह highlight point बहुत important है ध्यान से सुनो You observe that sodium reacts vigorously with water तुमने देखा कि जो sodium है वो पानी से बहुत ज़ादा react कर रहा है क्यों क्योंकि देख रहो ना हमने beaker में आधा पानी भरा था और आख लग गई है तो reactive है ना ये Some other metals do not do so कुछ ऐसे metals भी होते हैं जो पानी के साथ react नहीं करते For example iron जैसे कि लोहा अगर पानी के contact में रखा जा तो बहुत सालों बाद ऐसे कह सकते हो बहुत दिनों तक अगर पानी में रखा गया हो तब ही उसमें जंग लगती है तब ही वो react करता है मतलब जल्दी react नहीं करता लेकिन वहीं पर sodium तुरंथ आख पकड़ लेता है Generally non-metals do not react with water through they may be very reactive in air और वहीं पर जो non-metals होते हैं वो water के साथ react नहीं होते लेकिन वो oxygen के साथ बहुत ज़ादा react करते हैं ऐसे non-metals को हम पानी में ही रखते हैं ताकि अगर वो खुले हवा में आएंगे तो वो react कर जाएंगे For example phosphorus जैसे कि एक phosphorus एक non-metal है very reactive non-metal है ये It catches fire इसमें आग लग जाती है phosphorus को अगर हम oxygen के contact में लाएं या अपने खुले वाता वरड में लेके हैं तो इसमें आग लग जाएगी To prevent the contact of phosphorus with atmospheric oxygen it is stored in water और इसी के लिए phosphorus हवा के contact में ना आए इसी के लिए हम उसे पानी में store करके रखते हैं चलिए अब तो हमने देख लिया water के साथ क्या reaction होता है metal and non-metal का अब हम पढ़ेंगे कि reaction acids के साथ कैसा होता है metal and non-metal का चलिए आए देखते हैं अब इसमें जो activity है यह आप कर लेना इसमें बहुत जादा कुछ नहीं है मैं इसका summary बता दे रहा हूं कि इन सारी activity से हमें मिलेगा क्या आप underline वाले चीज़े देख पा रहे हो ना यही important है केवल यही पढ़ो इसी से पता चल जाएगा कि metals and non-metals acids क साथ कैसा react करते हैं you must have found that तुमने उपर activity करने के बाद तुम्हें ये पता चल गया होगा that non-metals generally do not react with acids but metals react with acids अब हमें उपर से इतना तो पता चल गया उपर activity करने के बाद कि जो non-metals अबー वो acids के साथ react नहीं करते हैं वहीं पर जो metals होते हैं वो acids के साथ react करते हैं and produce hydrogen gas और hydrogen gas produce करते हैं मतलब कि जब भी हम acids का और metals का reaction करवाएंगे तो हमें hydrogen gas मिलेगे ठीक हम इसको check कैसे कर सकते हैं that burns with a pop sound अगर हम कभी भी metal का और acid का reaction करवाएं और hydrogen gas निकल रहा है कि नहीं ये देखने के लिए हमें जो glass का हमने जो test tube लिया है उसके उपर हम जलती हुई माचिस को ले जाएंगे तो pop sound निकल के आएगा मतलब hydrogen gas है you must have noticed that pop sound का मतलब आप कह सकते हो एक आवाज आती है pop करके उसी को pop sound कहते हैं ठीक है you must have noticed that copper does not react with dilute hydrochloric acid तुमने notice किया होगा कि copper एक ऐसा metal है जो dilute dilute का मतलब हलका hydrochloric acid के साथ react नहीं करता यहां तक कि अगर हम उसे गरम भी कर देना तब भी react नहीं करेगा but it reacts with sulfuric acid लेकिन वहीं पर copper जो है sulfuric acids के साथ react कर जाता है और hydrochloric acid के साथ react नहीं करता है reaction with basis अब यह activity बहुत important है मैं तुमें बता देता हूँ तुभी demonstrated by the teacher यह activity आपके teacher के निर्देसा अनुसार ही किया जाना चाहिए during the preparation of sodium hydroxide solution care should be taken that pellets of sodium hydroxide are handled with a plastic spatula जब भी हम sodium hydroxide solution बनाएं हम एक बात का ध्यान रखें कि जो sodium hydroxide के जो छोटे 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 pellets होते हैं तुकडे होते हैं उसको हम spatula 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 मतलब कोई पकड़ने जैसी चीज होती है चिम्टी माल लो आप ठीक है केवल चिम्टी ही माल लो आप उसी की मदद से हमें sodium hydroxide को पकड़ना चाहिए अब हमें इस activity में करना क्या है prepare a fresh solution of sodium hydroxide हमें sodium hydroxide का solution prepare करना है in a test tube test tube में by dissolving 3-4 pellets of it हमें क्या करना है sodium hydroxide का जो छोटे छोटे तीन चाट टुकडे है उसको हमें 5 ml पानी में dissolve कर देना है मतलब घोल देना है ठीक है drop a piece of aluminium foil into it अब जब solution बना लें आप तो उसमें क्या करना है aluminium foil भी उस test tube में डाल देना है aluminium foil क्या होता है आप कभी burger खाते हो या कभी भी restaurant से खाना pack करा के लेके आते हो तो एक चमकदार सी चीज होती है उसी को कहते है aluminium ठीक है वही होता है aluminium foil अब हम अगर aluminium foil sodium hydroxide solution में डालेंगे और उसके बाद हम क्या कर रहेंगे bring a burning match stick हमें जलता हुआ माचिस test tube के सामने लेके आना है अब observe करना है कि क्या होता है अब जो pop sound निकलेगे जब हम माचिस लेके आएंगे sodium hydroxide जो sodium hydroxide जो solution होता है उसमें जब हम aluminium डाल देंगे तो pop sound भी produce होगा मतलब hydrogen gas निकल रहा है metals और इन सारे चीजों से हमें क्या पता चलता है हमें यह पता चलता है metal react with sodium hydroxide जो metals होते हैं वो sodium hydroxide मतलब base के साथ react करते हैं और hydrogen gas निकालते हैं evolve करते हैं reaction of non metal with bases are complex और वहीं पर अगर हम bases का non metal के साथ react करवाए न तो वो बहुत complex मतलब बहुत देर बाद react करेगा या बहुत कठीन होगा समझ गए displacement reaction अब displacement reaction आपके book में बहुत जादा लंबा दिया गया है आप समझ सकते हो एक activity दी गई है फिर ये सारी चीज़े दी गई है लेकिन मैं आपको छोटे में बता देता हूँ confirm हो जाएगा पूरा displacement reaction बस इतना ही याद रखो अब यह आप figure देख पा रहे होगे अपने सामने इस figure में क्या लिखा है single replacement लिखा है उसी को हम कहते है displacement reaction ठीक है अब displacement का मतलब ही होता है कि कोई एक चीज किसी दूसरे चीज की जगह ले लेता है मतलब कोई एक metal किसी दूसरे metal का जगह ले लेता है मैंने यहाँ पर colors से समझाने की कोशिस की है आपको आप देख रहे हो यहाँ पर A और B जो दो है जो दो color मिले हुए न यह एक compound है मतलब दो चीजों से मिलके बना है और जो दूसरा वाला है B वो अकेला है है न उसको हम element क करें और और क्या कर दें आपस में जो result आएगा जो product आएगा जो product आएगा उसमें आप देख रहे हो color change हो गया है कि नहीं दूसरा compound बन गया और element अलग हो गया मतलब क्या हुआ जगह ले लिया न इसी को displacement reaction कहते हैं आपको कुछ नहीं करना आपको बस और बस इसका screenshot लेना है और कोई भी पूछे what is displacement reaction जो लिखा गया है बस वही बता दो समझ गया कोई दिक्कत तो नहीं है न तो I think आपको displacement reaction भी complete हो गया होगा अब uses of metals and non-metals हमें metals and non-metals के क्या uses होते हैं हमारे day to day life में यह हमें पढ़ना है you should be able to guess why metals are used in making machinery तुम्हें तो पता ही होगा कि जो metals होते ह है metals का मतलब लोहा हो गया हमारा ठीक है यह सारी चीजे machinery मतलब machines में automobiles मतलब गाड़ियों में aeroplane में train में satellites जो आसमान में जाते हैं satellite चंद्रमा और इन सारी चीजों का देख भाल करने के लिए मतलब वहां की तस्वीरे लेने के लिए उन सारी चीजों में industry मतलब जो हमारी factories होती है industries होती है वहां जितनी भी चीजे होती है वो भी आप समझी सकते हो metals के ही बने होते है cooking utensils जो बरतन होते है steel हो गया हमारा ठीक है लोहे का भी होता है बरतन हमारा तो यह सारी चीजे और water boilers water boilers मतलब आख समझ रो ना पानी को उबालने की जो मसीन होती है वो भी metals की ह बनी होती है, you are also familiar with the uses of some non-metals, तुम्हें ये भी पता होगा कि non-metals के भी कुछ uses होते हैं, here are some interesting ones, आप नीचे देख सकते हो non-metals के बहुत सारी uses दिये गए और बहुत जादा interesting है, आपको जान के बहुत अच्छा लगेगा, चलिए शुरू करते हैं पहला क्या है, non-metals is essential for our life अब non-metals हमें जो हम सांस लेते हैं उसमें भी हम non-metals inhale करते हैं मतलब अंदर हम क्या लेते हैं non-metals ही लेते हैं, और उस non-metals का क्या नाम है, oxygen समझ गया है न, चलो दूसरा non-metals used in fertilizers अब fertilizers जो खाद होता है जो हम अपनी खेतों में छिड़कते हैं उसमें भी non-metals का ही use होता है कौन से non-metals का, N N का मतलब nitrogen, P का मतलब phosphorus, nitrogen and phosphorus का use होता है हमारे fertilizers में, तीसरा non-metals used in water purification पानी को सुध करने के लिए किसी non-metals का use होता है, अब वो non-metals का नाम क्या है, chlorine, याद आया ठीक है, चलो, आगे चलते है non-metals used in the purple colored solution, आपने देखा होगा कि आपको कहीं चोट लग जाती है, तो doctor आपके चोट पर कुछ purple color का solution लगाता है जिसको हम antiseptic बोलते हैं उन antiseptic में भी non-metal होता है, वो कौन सा non-metal होता है iodine, समझ गए, चलो आगे, non-metal used in crackers हम पटाखों में भी non-metal का यूज करते हैं, अब वो कौन सा non-metal होता है जो पटाखों में भी यूज करते हैं, sulfur समझ गए, कोई दिक्कत यहाँ पर हमारा chapter खतम होता है ये पहली और बूजोरी कुछ question पूछा है, तुरन चाप्टर को खतम गड़ने, बस इनके questions को answer देगे चलो, अब ये लड़की ये पूछ रही है कि मैंने सुना है, magnesium पौधों में भी पाए जाते हैं अब magnesium पौधों में किस रूप में पाए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए green plants में एक pigment होता जिसका नाम होता chlorophyll chlorophyll के अंदर ही magnesium होता है समझ गए, दूसरा इस लड़की की भी question को answer दे देते हैं इसने पूछा कि डॉक्टर ने मुझे बताया कि तुम्हारी body में iron की कमी है अब ये परिशाने बिचारा कि iron मेरे सरीर के अंदर कहा है तो मैं आपको बता दूँ iron हमारे hemoglobin में होता है RBC का नाम सुना है red blood cells उसी के अंदर iron होता है तो यहीं पर हमारा chapter over हो जाता है next part में हम इस chapter के question answer लेके आएंगे तब तक हमारे channel के साथ बनी रहिए हमारी वीडियोस को देखिए और अगला वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है क्लास 8 के लिए थोड़ा सा प्राइजिंग ली भी है तो मेरे चानल को सस्क्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए मिलते हैं